प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में आरक्षण को लेकर मनमानी हो रही है, जिससे ओबीसी छात्र काफी प्रभावित हो रहे हैं। उन्हें न्याय मिलना चाहिए, इस ओर राज्य सरकार ध्यान दे, ऐसी मांग राष्ट्रीय ओबीसी मुक्ति मोर्चा की ओर से की गई। इस मौके पर तमाम कार्यकर्ता मौजूद थे। मेडिकल एक व्यवसायिक कॉलेज होने से वहां पर ओबीसी छात्रों को केवल 50% ही फीस में सहूलियत मिलती है, जबकि डीम यूनिवर्सिटी से संलग्नित कॉलेज में फीस सहूलियत मिलती नहीं है। इसलिए इन कॉलेज में ओबीसी के छात्र छात्राएं प्रवेश लेने मना करते हैं। इस वर्ष और गत वर्ष को देखा जाए तो प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में आरक्षण को लेकर मनमानी हुई है। ऐसे आरोप राष्ट्रीय ओबीसी मुक्ति मोर्चा के संयोजक नितिन चौधरी ने लगाए हैं। बाइट नितिन चौधरी। इस मौके पर सुधीर खोबरागड़े इन्हें नियुक्ति पत्र दिया गया। पिछड़े वर्गों के छात्रों पर सौतेला व्यवहार किया जा रहा है, इसके कारण हजारों पिछड़े वर्ग के छात्र वंचित रह गए हैं। बाइट डॉक्टर सिद्धांत, बाइट डॉक्टर अनिल ठाकरे। ओबीसी को न्याय मिलने के लिए राष्ट्रीय ओबीसी मुक्ति मोर्चा के पदाधिकारी और कार्यकर्ताओं क्या करने वाले हैं या कोई नई रणनीति होगी हो रहे अन्याय के खिलाफ, इस सवाल का जवाब देते हुए नारायण चिंचोले ने बीसीएन समक्ष बात रखी।
ओबीसी मुक्ति मोर्चा का विजयोत्सव इस नाम के जयकारे आज यहाँ पे लगाए जा रहे हैं। इस समय में हमारे साथ में राष्ट्रीय मुक्ति मोर्चा के संयोजक नितिन चौधरी, डॉक्टर सिद्धांत और ये तमाम मान्यवर है। आइए उनसे जानना चाहेंगे कि आखिरकार उनका ये, ये आंदोलन क्यों कर रहे हैं। आ, चौधरी साहब, ये बताएं कि ओबीसी को अब तक के न्याय नहीं मिला है, ये बात बार-बार आपने कही है, लेकिन एक बात और भी सामने में आई हुई है कि जैसा वैद्यकीय जो क्षेत्र होता है उसके अंदर भी ओबीसी के छात्र छात्राओं पे अन्याय होने की बात कही जा रही है, इसमें कितना तथ्य है?
नहीं, बिल्कुल सोलह आना सच है ये बात, क्योंकि बार-बार देखने में आया है कि जब से 2006 में जो उच्च शिक्षा में खास करके पिछड़े समाज को आरक्षण की प्रक्रिया शुरू हुई, भारत के संविधान में 15(5 करके एक संविधान संशोधन हुआ, उसके बाद में सभी सरकारी उच्च शिक्षा संस्थान, निजी और साथ-साथ में संलग्नित कॉलेज और तमाम जो कॉलेज है खास करके यूजीसी के अंडर में आते हैं, वो तमाम कॉलेज में खास करके पिछड़े समाज को आरक्षण की प्रक्रिया का आवाज़ हुआ। लेकिन उसके बावजूद महाराष्ट्र में हमने देखा है कि जो निजी संस्थान है जिनके तहत जो कॉलेज चलते हैं, मेडिकल कॉलेज और खास करके डेंटल कॉलेज चलते हैं, उसमें हमने देखा है कि ओबीसी छात्रों को खास करके सहूलत है जो है वो नहीं मिल रही है। खास करके ओबीसी छात्रों को केवल 50% फीस में सहूलत मिल रही है। उसके कारण बहुत सारे छात्र हैं, उनके पालक के आर्थिक हालात के कारण वो इनमें एडमिशन नहीं ले पा रहे हैं। और ये लगातार हमने देखा है कि अन्य जो खास करके ओबीसी प्रवर्ग के ही जो अन्य घटक है उनको सौ प्रतिशत फीस सहूलत मिल रही है, लेकिन ओबीसी खास करके जिसके लिए संविधान संशोधन हुआ उसके बच्चों को इन मेडिकल कॉलेज में, निजी मेडिकल कॉलेज में फीस में सहूलत केवल पचास प्रतिशत मिल रही है। और साथ साथ में ये भी देखा गया है कि जो डीम विद्यापीठ के संलग्नित जो मेडिकल कॉलेज है, हाल में जिसकी शुरुआत हुई है महाराष्ट्र में, उनके कॉलेजेस में हमने देखा है कि ओबीसी के लिए आरक्षण भी नहीं मिल रहा है और ओबीसी के लिए फीस सहूलत भी नहीं मिल रही है। ये केवल ओबीसी के लिए नहीं हो रही, डीम विद्यापीठ में ओबीसी के साथ साथ अनुसूचित जाति और जनजाति के छात्रों को भी आरक्षण से वंचित रखा जा रहा है और साथ साथ में फीस सहूलत से वंचित रखा जा रहा है। माननीय कोर्ट ने बार बार, माननीय महाराष्ट्र के उच्च न्यायालय ने भी कहा है मुंबई, और साथ साथ में सर्वोच्च न्यायालय ने कहा है कि भैया इनके लिए भेदभाव किया जा रहा है, अगर अन्य को आप सहूलत दे रहे हैं तो अगर सरकारी कॉलेज में अगर आपकी सहूलत है तो निजी कॉलेज में भी सहूलत मिलनी चाहिए, शत प्रतिशत मिलनी चाहिए, और साथ साथ डीम विद्यापीठ से संलग्नित मेडिकल कॉलेज में भी सहूलत मिलनी चाहिए। ये मिलने से ओबीसी पर जो भी खास करके हम लोग कह रहे हैं कि बच्चे वंचित हो रहे हैं एडमिशन से, तो उनका जो भी है उनकी सुरक्षा होगी, उनकी संरक्षण होगा। उसको लेकर हम लोगों ने राष्ट्रीय ओबीसी मुक्ति मोर्चा ने आवाज़ बुलंद करने का तय किया है। बारीकी से इसकी हमने कोशिश की, जानकारी ली और साथ साथ में हमने अनेक जो रिसर्चर है इसको लेकर, जैसे डॉक्टर सिद्धांत है, डॉक्टर अनिल ठाकरे, इन्होंने इस बारे में बहुत सारे गहराई से पढ़ाई की है और उसकी जानकारी ये आ, आपके समक्ष रखने जा रहे हैं, क्योंकि इतनी गहराई से उन्होंने पढ़ाई की है कि पता चलता है कि अन्याय ओबीसी के लिए बिल्कुल बहुत ज़्यादा हो रहा है और सहन के बाहर हो रहा है ये, और ख़ास करके निजी मेडिकल कॉलेज में ये हो रहा है, डीम संलग्नित मेडिकल कॉलेज में हो रहा है। और ये सरकार अनदेखी कर रही है। इसका कहना हमारा है कि सरकार से दरखास्त है हमारी कि ये ऐसा क्यों कर रहे हैं आप। इधर ओबीसी जागरूक हो रहा है, समाज में संगठित हो रहा है, जगह जगह पर आंदोलित हो रहा है, लेकिन बावजूद भी सरकार इन तमाम बातों पे अनदेखी कर रही है। इस मुद्दे को हमने उठाया है और उठाया है तो जम के इसकी आवाज़ भी सरकार तक पहुंची है।
बिल्कुल सरकार तक आवाज़ पहुंची है ऐसा इनका मानना है, मगर अफसोस कि सरकार अब भी जाग नहीं, जागी हुई नहीं है। हो सकता है कि सरकार के लिए और भी कुछ कामकाज हो। डॉक्टर सिद्धांत भी इस समय हमारे साथ में, उनसे जानना चाहेंगे। सिद्धार्थ, ये बताइए कि ओबीसी के ऊपर में बार बार अन्याय होने की बातचीत की जा रही है, लेकिन देखा ये भी गया कि पिछड़े वर्ग के जनजाति के जो लोग हैं उनके ऊपर भी, उन विद्यार्थियों को भी अन्याय हो रहा है, ये बात कहाँ तक सही है?
आपकी बात बिल्कुल सही है। न केवल ओबीसी पर पिछड़े वर्ग के साथ सभी विद्यार्थियों पे इसका, इसकी मार गिरी है। उस कारण से हम देखेंगे कि पिछले तेरह साल से बहुत सारे एस सी एस टी विद्यार्थी है, ओबीसी विद्यार्थी, उनका एडमिशन नहीं मिला। मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण इसी के लिए पेश करता हूँ कि जैसे कि सर ने बोला कि डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ में हमको न केवल आरक्षण मिल रहा है, न केवल फीस में सहूलियत मिल रही है। इस इसी के कारण पिछले साल ही, पिछले साल नहीं, यही साल अभी एक महीने पहले उसमें सेवेंटी फोर एम बी बी एस की सीट और दो सौ उनचालीस बी बी डी एस की सीट, ऐसे मिलके साढ़े तीन सौ बी डी एस और एम बी बी एस की सीट वेस्ट गई। यदि हमारे विद्यार्थियों को, पिछड़े विद्यार्थियों को, O B C S C S T विद्यार्थियों को वहाँ आरक्षण और फीस की सहूलियत रहती तो आज हम बोलते थे कि 200, 300, साढ़े तीन सौ हमारे विद्यार्थी आज वहाँ गए थे। पर ये सब सरकार के इस धोरण के कारण हमारे विद्यार्थी आज आ नहीं रहे और हम ये सोचते हैं कि सरकार ने इस पर त्वरित कुछ तो निर्णय लेके इसको, ताकि हमारे सभी विद्यार्थियों पे इसका अन्याय दूर हो, नहीं तो हम विद्यार्थी मिलकर सब इस पर तीव्र आंदोलन छेड़ने वाले हैं।
बिल्कुल, तीव्र आंदोलन छेड़ने के बाद डॉक्टर सिद्धांत इन्होंने कही है। डॉक्टर अनिल ठाकरे जी हमारे साथ मौजूद है, उनसे भी जानना चाहेंगे। डॉक्टर साहब, अब तक के ओबीसी ने यदि देखा जाए तो कई आंदोलन किए हैं, लेकिन क्या इस बार का आंदोलन काफ़ी महत्वपूर्ण होगा?
हाँ, निश्चित इस बार का आंदोलन महत्वपूर्ण जरूर होगा, क्योंकि ये जो अन्याय हो रहा है ये प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस है, डीम यूनिवर्सिटीज़ है और डेंटल कॉलेजेस है, इन इसमें एडमिशन में अन्याय हुआ है। इससे डेढ़ से दो हज़ार जो डॉक्टर ओबीसी और एससी एसटी के बनने वाले थे, ये इनके अन्याय के वजह से नहीं बन सके। ये बहुत बड़ा अन्याय ओबीसी और एससी एसटी पे हुआ है। प्राइवेट कॉलेजेस, डीम कॉलेजेस में फीस में भी अन्याय हुआ है, इसके फीस में भी इन्होंने अन्याय किया है। हमने इसके बारे में आंदोलन चला के ये गवर्नमेंट तक के ये बात छेड़ी है। मिनिस्टर जो है हमारे वडेट्टीवार साहब, उनसे भी हमने बात की है और उन्होंने हमको आश्वासन दिया है कि इसके बारे में एक मीटिंग वो हमसे लगाने वाले हैं।
बिल्कुल, चाहे कोई भी पार्टी के नेता हो, आश्वासन तो बड़े जोर शोर से देते हैं, मगर अफसोस के उसका वचन नहीं दिया जाता। जब वचन नहीं, नहीं मिलता तो काम कैसे भला होगा, एक सोचने वाली बात है। लेकिन ओबीसी जिस प्रकार से आंदोलन करने की बात कर रहे हैं, आखिरकार क्या उन्हें न्याय मिलेगा? आइए सीधा रुख करते हैं, जानते हैं उन्हीं की जुबानी। इस समय में नारायण चिंचोने हमारे साथ में। नारायण जी, ये बताएं कि जिस तरह से ओबीसी का आंदोलन छेड़ने की बात कर रहे हो, आपकी अगली रणनीति क्या होगी?
देखो, हमारी अगली रणनीति ऐसी रहेंगी, S T S C O B C ये जितने भी हमारे विद्यार्थी है इनको आरक्षण मिलना चाहिए। इसके लिए हम गली से लेकर दिल्ली तक आंदोलन करेंगे और सरकार को जाग आना चाहिए और सरकार को हम जागरूक करेंगे, ऐसी मुझे आशा व्यक्त करता हूँ।
सरकार जागने की बात कर रहे हैं और हम आपको बताते हैं कि ओबीसी के तमाम नेता पदाधिकारी गण जो राष्ट्रीय ओबीसी मुक्ति मोर्चा का आंदोलन हमेशा ही करते हुए आ रहे हैं, वे अब राज्य के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे जी इनसे भी मिलने वाले हैं और उन्हें ज्ञापन दे के ये तमाम मांगों की और उनका ध्यान खींचने की कोशिश करेंगे। लेकिन देखना ये होगा कि राज्य के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे इनकी बातों को ध्यान में लाते हैं, उसके ऊपर अमल करते हैं या फिर दरकिनार होता है, क्योंकि ढाक के तीन पाँच जैसा काम अब तक के हुआ है, जिसके चलते ओबीसी की मांग अभी भी पूरी नहीं हुई है। हो सकता है कि भविष्य में हो, इसके लिए सरकार द्वारा, प्रशासन द्वारा सकारात्मक रुख अपनाने की बेहद ज़रूरी है। कैमरा पर्सन माइकल के साथ संजय मीरे, BCN news nagpur.